सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हमारी नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। सबको जय मसीह की। और आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हमें प्रार्थना कहाँ करनी चाहिए और मैं आपको तीन जगह बताऊंगा कि प्रार्थना आपको कौन-कौन से जगह पर करनी चाहिए। परमेश्वर का वचन बताता है, जब हम मत्ती रचित सुसमाचार छः अध्याय वचन छः को पढ़ते हैं तो ये वचन में लिखा है कि जब भी हम प्रार्थना करते हैं तो हमें एकांत में प्रार्थना करनी चाहिए। परमेश्वर के वचन में लिखा है, परंतु जब तू प्रार्थना करे तो अपनी कोठड़ी में जा और द्वार बंद करके अपने पिता से जो गुप्त में है प्रार्थना कर, और जब तेरा पिता जो गुप्त में देखता है तुझे प्रतिफल देगा। परमेश्वर का वचन बताता है कि जब आप एकांत में प्रार्थना करते हैं तो परमेश्वर हमें गुप्त में आशीषों को देते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि परमेश्वर आपको आशीषें दे तो आपको एकांत में प्रार्थना करनी चाहिए। अब मैं आपको दूसरी जगह के बारे में बताऊंगा कि आपको कहाँ पर प्रार्थना करनी चाहिए। प्रार्थना करने का स्थान है जब आप कलीसिया में जाते हैं। कई बार हमने बाइबल में परमेश्वर के लोगों को कलीसियाओं में प्रार्थना करते देखा है और परमेश्वर के वचन में लिखा है, जब हम लूका रचित सुसमाचार 18 अध्याय वचन 10 को पढ़ते हैं तो उसमें लिखा है कि दो मनुष्य मंदिर में प्रार्थना करने के लिए, एक फरीसी था और दूसरा चुंगी लेने वाला। परमेश्वर का वचन बताता है कि हमें कलीसिया में बैठकर प्रार्थना करनी चाहिए। अब मैं आपको तीसरा प्रार्थना करने की जगह बताऊंगा। परमेश्वर का वचन बताता है जितने लोग प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं और उनके पीछे चलते हैं, परमेश्वर के वचन में लिखा है कि वह कहीं भी बैठकर प्रार्थना कर सकते हैं। जब हम पहला तीमुथियुस दो अध्याय वचन आठ को पढ़ते हैं तो उसमें लिखा है, सो मैं चाहता हूँ कि हर जगह मनुष्य बिना क्रोध और विवाद के पवित्र हाथों को उठाकर प्रार्थना किया करे। परमेश्वर का वचन हमें प्रार्थना के बारे में सिखाता है कि हम कहीं भी बैठकर प्रार्थना कर सकते हैं, लेकिन जब हम प्रार्थना करते हैं तो हमें किसी के प्रति क्रोध में आकर कड़वाहट मन में नहीं रखनी चाहिए और बिना विवाद के अपने पवित्र हाथों को उठाकर परमेश्वर के आगे प्रार्थना करनी चाहिए। कई बार हम प्रार्थना करने से पहले हम उन लोगों को माफ़ नहीं करते जिन लोगों ने आपके विरोध में बातें की हैं। परमेश्वर के वचन में लिखा है, मत्ती रचित सुसमाचार छः अध्याय वचन बारह में लिखा है, और जिस प्रकार हमने अपने अपराधियों को क्षमा किया है, वैसे ही तो भी हमारे अपराधों को क्षमा कर। आप जानते हैं कि प्रभु यीशु मसीह ने आपके सारे गुनाहों को माफ़ किया है। इसी तरह से आपको भी दूसरों को माफ़ करना चाहिए और परमेश्वर के आगे प्रार्थना करनी चाहिए। अगर आप प्रार्थना इस प्रकार से करते हैं तो परमेश्वर आपको आशीषें देंगे और आपकी प्रार्थनाओं को सुनेंगे। मेरा विश्वास है कि आज की वीडियो के द्वारा परमेश्वर ने आपको आशीष दी है। मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए सबको जय मसीह की।